नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा 2016 में पूछे गए गणित के प्रश्नों के बारे में। गणित से पूछा गया प्रश्न है, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है, आयत के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, तो यह कथन सत्य है। दूसरा है, प्रत्येक समलंब चतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज होता है, तो यह कथन गलत है। तीसरा है, एक चतुर्भुज जिसके चारों भुजाएं बराबर है एक वर्ग होता है, तो जरूरी नहीं कि जिसके चारों भुजाएं बराबर हो एक वर्ग हो, क्योंकि वर्ग बनने के लिए उसके चारों भुजाओं के बराबर होने के साथ साथ प्रत्येक कोण 90 डिग्री का भी होना जरूरी है, तो ये भी कथन गलत है। चौथा कथन है, एक समलंब के विकर्ण समान होते हैं, तो इसमें भी जरूरी नहीं कि प्रत्येक समलंब चतुर्भुज के विकर्ण समान हो, तो ये भी कथन गलत है। लेकिन ऑप्शन में किसी भी कथन के अनुसार मैच नहीं कर रहा है, इसलिए इस वाले प्रश्न को विलोपित किया गया है। अगला प्रश्न है, किसी जार में लाल, सफ़ेद और नीले रैपर वाले टॉफ़ी रखे थे। लाल रैपर की संख्या सफ़ेद रैपर की चार बटे पाँच है और सफ़ेद रैपर की संख्या नीले रैपर की संख्या की तीन बटे चार है। यदि कुल 470 रैपर हैं तो नीले रैपर कितने हैं? माना आर लाल रैपर है, डब्लू सफ़ेद रैपर है और बी नीला रैपर है। प्रश्न में दिया है लाल रैपर की संख्या सफ़ेद रैपर की चार बटे पाँच है, तो ये हो जाएगा लाल रैपर की संख्या सफ़ेद रैपर की चार बटे पाँच है और सफ़ेद रैपर की संख्या नीले रैपर की संख्या की तीन बटे चार है, तो ये हो जाएगा सफ़ेद रैपर की संख्या नीले रैपर की संख्या की तीन बटे चार है। प्रश्न में दिया है कुल 470 रैपर है, तो ये हो जाएगा R plus W plus B बराबर चार सौ सत्तर। अब आर बराबर चार डब्लू बटे पाँच और डब्लू बराबर तीन बी बटे चार का मान इस पर रख देंगे, तो ये हो जाएगा चार डब्लू बटे पाँच धन तीन बी बटे चार धन बी बराबर चार सौ सत्तर। फिर से डब्लू का मान तीन बी बटे चार यहाँ पास रख देंगे, तो ये हो जाएगा चार बटे पाँच गुणित तीन बी बटे चार धन तीन बी बटे चार धन बी को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सात बी बटे चार बराबर चार सौ सत्तर। इन दोनों को गुना करने पर यह हो जाएगा चार तिया बारह बी बटे पाँच सौ बीस धन सात बी बटे चार बराबर चार सौ सत्तर। अब बारह बी बटे बीस धन सात बी बटे चार को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा बारह बी धन पैंतीस बी बटे बीस बराबर चार सौ सत्तर। बारह बी और पैंतीस बी को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा सैंतालीस बी और इस बी को चार सौ सत्तर से गुना करेंगे तो यह हो जाएगा चार सौ सत्तर गुणित बीस। आगे बी बराबर यह हो जाएगा चार सौ सत्तर गुणित बीस और बी इस साइड नीचे चला गया तो यह हो जाएगा बटे में सैंतालीस। अब चार सौ सत्तर को सैंतालीस से भाग देंगे तो ये दस बार में चले जाएगा इसलिए, और ये दस दस बचा उसको बीस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दस गुणित बीस करेंगे दो सौ। इस तरह से बी बराबर दो सौ। अब प्रश्न पूछा है नीले रैपर की संख्या कितने हैं, तो नीले रैपर की संख्या है दो सौ, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है।
पांच लगातार संख्याओं का औसत सोलह है तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या होगी। तो पांच लगातार संख्या है चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, क्योंकि इन सबका औसत निकालेंगे तो ये होगा सोलह। तो देखने पर स्पष्ट पता चलता है कि सबसे बड़ी संख्या जो है अट्ठारह। इस तरह से इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अट्ठारह। अगला प्रश्न, एक समकोण त्रिभुज के आधार एवं विकर्ण का अनुपात चार अनुपात पाँच है तथा त्रिभुज का परिमाप अड़तालीस सेंटीमीटर है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। माना समकोण त्रिभुज के आधार चार एक्स एवं विकर्ण पाँच एक्स है, क्योंकि प्रश्न में दिया है एक समकोण त्रिभुज के आधार एवं विकर्ण का अनुपात चार अनुपात पाँच है। हमें पता है कि पाइथागोरस प्रमेय में विकर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, इसलिए लंब बराबर हो जाएगा वर्गमूल विकर्ण का वर्ग ऋण आधार का वर्ग। विकर्ण की जगह रख देंगे पाँच एक्स और आधार की जगह रख देंगे चार एक्स, तो ये हो जाएगा लंब बराबर वर्गमूल विकर्ण की जगह पाँच एक्स रखेंगे तो हो जाएगा पाँच एक्स का वर्ग ऋण आधार की जगह चार एक्स रखेंगे तो ये हो जाएगा चार एक्स का वर्ग। पाँच एक्स का वर्ग करने पर हो जाएगा पच्चीस एक्स का वर्ग ऋण चार एक्स का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा चार चौक सोलह एक्स का वर्ग। अब पाँच एक्स का वर्ग ऋण सोलह एक्स का वर्ग को घटाने पर यह हो जाएगा नौ एक्स का वर्ग। अब ये वर्गमूल के अंदर है नौ एक्स के स्क्वायर, तो वर्गमूल हटाने पर यह हो जाएगा लंब बराबर तीन एक्स। प्रश्न में दिया है त्रिभुज का परिमाप अड़तालीस सेंटीमीटर। त्रिभुज का परिमाप होता है इन तीनों भुजाओं का योग, तो ये हो जाएगा तीन एक्स धन चार एक्स धन पाँच एक्स बराबर अड़तालीस। तीन एक्स धन चार एक्स धन पाँच एक्स का जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा बारह एक्स बराबर अड़तालीस। अब अड़तालीस को बारह से भाग देंगे तो हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस, तो एक्स बराबर चार। प्रश्न में पूछा है त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो गुणित आधार गुणित ऊंचाई। तो आधार का मान है चार एक्स और ऊंचाई है जो लंब है यही उसकी ऊंचाई है जो है तीन एक्स है। तो मान रखते हैं तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणित आधार है चार एक्स और ऊंचाई है तीन एक्स और एक्स का मान यहाँ निकाले है चार, मान रख देते हैं एक्स का मान, तो हो जाएगा एक बटे दो गुणित चार गुणित चार गुणित तीन गुणित चार, तो ये हो जाएगा चार को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा दो, अभी हो जाएगा चार दूनी आठ और आठ तिया चौबीस और चौबीस चौके हो जाएगा ये छियानवे। इसलिए त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा छियानवे वर्ग सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, वह न्यूनतम संख्या जिसको कि एक हज़ार अट्ठारह में जोड़ने से पूर्ण वर्ग प्राप्त होता है होगी। प्रश्न में दिया है एक हज़ार अट्ठारह और एक हज़ार अट्ठारह में छः जोड़ने पर यह हो जाएगा एक हज़ार चौबीस और एक हज़ार चौबीस जो है वो बत्तीस का वर्ग होता है, इसलिए छः जो है वह न्यूनतम संख्या है जिसको कि एक हज़ार अट्ठारह में जोड़ने से पूर्ण वर्ग प्राप्त होता है, इसलिए इसका आंसर है ऑप्शन बी छः। अगला प्रश्न।
एक संख्या x दूसरी संख्या y से 25 प्रतिशत अधिक है तो y संख्या x से कितने प्रतिशत कम होगी? तो माना y बराबर सौ, और प्रश्न में दिया है एक संख्या x दूसरी संख्या y से 25 प्रतिशत अधिक है, तो जो x है वो y से 25 अधिक है, तो इसलिए x बराबर हो जाएगा 125। और प्रश्न में पूछा है तो y संख्या x से कितने प्रतिशत कम होगी, तो हो जाएगा y बराबर कितना कम है y x से, तो 25 कम है, तो यहाँ पर हो जाएगा 25, किसके रिस्पेक्ट में निकालना है x से, तो यहाँ यहाँ नीचे में हो जाएगा 125 प्रतिशत में निकालना है, तो हो जाएगा गुना सौ, ये हो जाएगा 25 से कम 25 और 25 पंचे 125, सौ बटे पाँच करेंगे तो ये हो जाएगा 20, इसलिए y बराबर 20 प्रतिशत। यही इसका आंसर है जो कि ऑप्शन बी में दिया है। अगला प्रश्न है, उस त्रिभुज का सबसे बड़ा कोण होगा यदि उसकी भुजाएं सात सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर एवं तीन सेंटीमीटर है। तो ये एक त्रिभुज है जिसकी भुजाएं हैं तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर। स्पष्ट है कि सात सेंटीमीटर भुजा के सामने वाला कोण जो होगा कौन सी, वह सबसे बड़ा कोण होगा। और सबसे बड़ा कोण निकालने के लिए एक फार्मूला होता है कॉस सी बराबर A square plus B square minus C square बटे टू ए बी, जहाँ ए बराबर तीन सेंटीमीटर होगा, बी बराबर पाँच सेंटीमीटर और सी बराबर सात सेंटीमीटर। मान रख देंगे तो ये हो जाएगा तीन का वर्ग धन पाँच का वर्ग ऋण सात का वर्ग बटे दो गुणित तीन गुणित पाँच। तीन का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा नौ धन पाँच का वर्ग पच्चीस ऋण सात का वर्ग उनचास बटे तीन दूनी छः और ये हो जाएगा छः पंचे तीस। नौ में पच्चीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौंतीस और चौंतीस में ऋण उनचास करेंगे तो हो जाएगा ऋण पंद्रह बटे तीस और ऋण पंद्रह बटे तीस करेंगे तो यह हो जाएगा ऋण एक बटे दो। इसलिए कॉस सी बराबर ऋण एक बटे दो और कॉस में ऋण एक बटे दो का मान होता है 120 डिग्री के बराबर, इसलिए जो सबसे बड़ा कोण है वह है 120 डिग्री, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक दुकानदार एक किताब के छपे हुए दाम पर 10 प्रतिशत छूट देने के उपरांत उसको बेचने के बाद 12 प्रतिशत लाभ कमाता है, तो किताब के क्रय मूल्य एवं छपे हुए मूल्य का अनुपात होगा। तो माना एक्स जो है क्रय मूल्य है और वाई जो है वो छपे हुए मूल्य है। प्रश्न में दिया है एक दुकानदार एक किताब के छपे हुए दाम पर 10 प्रतिशत छूट देने के उपरांत उसको बेचने के बाद 12 प्रतिशत लाभ कमाता है, तो ये हो जाएगा एक्स का 112 प्रतिशत बराबर हो जाएगा वाई का 90 प्रतिशत के बराबर, क्योंकि छपे हुए दाम में वह 10 परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, इसलिए हो जाएगा वाई का 90 प्रतिशत और वह उसे बेचने के उपरांत 12 परसेंट लाभ कमाता है, तो हो जाएगा एक्स का 112 प्रतिशत, दोनों बराबर हो जाएगा। ये परसेंट ये परसेंट कर जाएगा और आगे एक्स बटे वाई हो जाएगा बराबर नब्बे बटे एक सौ बारह। अब एक्स बटे वाई बराबर हो जाएगा, इसे दो से भाग देंगे हो जाएगा पैंतालीस दूनी नब्बे और हो जाएगा छप्पन दूनी एक सौ बारह, इसलिए एक्स अनुपात वाई बराबर पैंतालीस अनुपात छप्पन, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला प्रश्न है, किसी बेलन की त्रिज्या यदि दुगुनी कर दी गई हो तो उसकी ऊंचाई में क्या परिवर्तन होगा कि उसका आयतन अपरिवर्तित रहे। तो बेलन का आयतन बराबर होता है पाई आर स्क्वायर एच। प्रश्न में दिया है किसी बेलन की त्रिज्या यदि दुगुनी कर दी गई हो तो, तो जो त्रिज्या आर है उसे दुगुना कर देते हैं तो हो जाएगा बेलन का आयतन बराबर पाई आर की जगह रख देंगे टू आर, तो हो जाएगा टू आर स्क्वायर एच. आगे हल करने पर हो जाएगा पाई दो का वर्ग करेंगे तो चार आर स्क्वायर एच। अब प्रश्न में ये भी बोला है कि उसकी ऊंचाई में क्या परिवर्तन होगा कि उसका आयतन अपरिवर्तित रहे। तो आयतन जो यहाँ पर परिवर्तित हो गया है तो इसे अपरिवर्तित करने के लिए चार को कटाना पड़ेगा, तो यहाँ पर एच बटे चार कर देंगे तो ये हो जाएगा बेलन का आयतन बराबर पाई चार आर का वर्ग एच बटे चार। एच बटे चार करेंगे तो ये चार ये चार कट जाएगा और ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, जो कि आयतन अपरिवर्तित है। इसलिए बेलन की ऊंचाई जो है एच बटे चार की है। परसेंटेज में निकालने के लिए इसे गुना सौ करेंगे तो ये हो जाएगा ऊंचाई का 25%, जो कि ऑप्शन ए में दिया है प्रारंभिक ऊंचाई का 25%। अगला प्रश्न है, यदि कॉफ़ी के दाम में 10% का इजाफा होता है तो किसी गृहिणी को कितने प्रतिशत अपना खर्च कम करना होगा जिससे कि उसको कोई अतिरिक्त खर्च ना उठाना पड़े। तो इसके लिए एक फार्मूला होता है एक्स बटे सौ धन एक्स गुणित सौ प्रतिशत। यहाँ जो एक्स लिखा है वो जो दस प्रतिशत यहाँ पर लिखा है वही है। तो एक्स का मान दस रख देंगे तो यह हो जाएगा दस बटे सौ धन दस गुणित सौ प्रतिशत। इस दस को इस सौ से गुना करेंगे तो हो जाएगा एक हज़ार और सौ धन दस करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक सौ दस। एक शून्य एक शून्य कट गया तो यह हो जाएगा सौ बटे ग्यारह प्रतिशत। अब सौ बटे ग्यारह प्रतिशत को हम लिख सकते हैं नौ सही एक बटे ग्यारह प्रतिशत के रूप में, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक ट्रेन किसी यात्रा को बिना रुके आठ घंटे में पूरी करती है। यदि ट्रेन की गति पाँच किलोमीटर प्रति घंटा ज़्यादा होती तो ट्रेन उस यात्रा को छः घंटे चालीस मिनट में पूर्ण कर लेती, तब ट्रेन की प्रारंभिक गति रही होगी। तो माना ट्रेन की प्रारंभिक गति एक किलोमीटर प्रति घंटा है। प्रश्न में दिया है एक ट्रेन किसी यात्रा को बिना रुके आठ घंटे में पूरी करती है। यदि ट्रेन की गति पाँच किलोमीटर प्रति घंटा ज़्यादा होती तो ट्रेन उस यात्रा को छः घंटे चालीस मिनट में पूर्ण कर लेती। तो दोनों दूरी को बराबर कर लेते हैं और दूरी बराबर होता है चाल गुणित समय, इसलिए एक से गुणित आठ, एक से है प्रारंभिक चाल और आठ जो है ये पहला वाला समय आठ घंटे में पूरी करती है, बराबर हो जाएगा एक से धन पाँच। यहाँ बस लिखा है प्रारंभिक गति में पाँच किलोमीटर प्रति घंटा ज़्यादा होती तो ट्रेन उस यात्रा को छः घंटा चालीस मिनट में पूर्ण कर लेती, इसलिए एक से धन पाँच गुणित बीस बटे तीन, जो बीस बटे तीन है उसे हम छः घंटे चालीस मिनट को अगर हम घंटा में बदलेंगे तो हो जाएगा बीस बटे तीन। देखिए यहाँ पर छः घंटा चालीस मिनट को लिख सकते हैं छः धन चालीस बटे साठ, क्योंकि एक घंटा में साठ मिनट होता है। आगे एक जीरो एक जीरो कट गया तो ये हो जाएगा छः धन दो बटे तीन, तो ये हो जाएगा छः तिक अट्ठारह दो बीस बटे तीन, इसलिए छः घंटा चालीस मिनट बराबर हो जाएगा बीस बटे तीन घंटा।
आगे हल करने पर ये तीन इस साइड आठ से गुना हो जाएगा तो हो जाएगा आठ तिया चौबीस एक्स बराबर बीस एक्स धन ये हो जाएगा बीस पंचे सौ। बीस को इस साइड लाएंगे तो हो जाएगा माइनस, इसलिए चौबीस एक्स ऋण बीस एक्स बराबर सौ। चौबीस एक्स में बीस एक्स घटाएंगे तो हो जाएगा चार एक्स बराबर सौ। अब सौ को चार से भाग देंगे तो हो जाएगा एक्स बराबर पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। यही ट्रेन की प्रारंभिक गति है एक्स, जो कि पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर है, जो ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक घासलेट टीन का तीन बटे पाँचवा भाग भरा हुआ है। यदि इसमें से छः बोतल तेल निकाला गया तथा तीन बोतल तेल पुनः डाला गया तो टीन आधा भर जाता है, तो टीन की क्षमता बोतलों में होगी। तो प्रश्नानुसार ये इस तरह से हो जाएगा, एक घासलेट का तीन तीन बटे पाँचवा भाग भरा गया है, ऋण यदि छः बोतल निकाला गया है तो यह ऋण छः बी धन तीन बोतल पुनः डाला गया है तो यह हो जाएगा धन तीन बी बराबर, तो टीन आधा भर जाता है तो यह हो जाएगा एक बटे दो के। इसे आगे इस तरह से लिख सकते हैं, तीन बटे पाँच ये एक बटे दो इस साइड चल जाएगा तो हो जाएगा ऋण एक बटे दो, ऋण छः बी धन तीन बी करेंगे तो यह हो जाएगा ऋण तीन बी बराबर शून्य। अब तीन बटे पाँच ऋण एक बटे दो करेंगे तो यह हो जाएगा छः ऋण पाँच बटे पाँच दूनी दस बराबर ऋण तीन बी साइड चला जाएगा तो यह हो जाएगा तीन बी के बराबर। यह हो जाएगा छः में पाँच घटाएंगे तो हो जाएगा एक बटे दस बराबर तीन बी, इसलिए बी बराबर हो जाएगा एक बटे तीस। मतलब जो घासलेट का टीन है वो एक बोतल जो है एक बटे तीसवां भाग को भरता है, इसलिए टीन की क्षमता हो जाएगी तीस बोतल के बराबर, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, दिए गए चित्र के अनुसार x का मान होगा, इस x का मान निकालना है। तो इस बड़े वाला त्रिभुज में देखिए, यहाँ पास ए बी और सी में मान लेते हैं यहाँ पास ए है और ये वाला कोण बी है, और त्रिभुज के तीनों कोणों का मान 180 डिग्री के बराबर होता है, इसलिए चौवन डिग्री धन तिरालीस डिग्री, ये चौवन डिग्री धन तिरालीस डिग्री धन ए धन ये अड़तीस डिग्री धन बी बराबर हो जाएगा 180 डिग्री के बराबर। अब चौवन डिग्री धन तिरालीस डिग्री धन अड़तीस डिग्री को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 135 डिग्री धन ए धन बी बराबर 180 डिग्री। 135 डिग्री इस साइड चले जाएगा हो जाएगा तो यह हो जाएगा ऋण 135 डिग्री, इसलिए ए धन बी बराबर 180 डिग्री ऋण 135 डिग्री के बराबर। अब 180 में 135 घटाएंगे तो ये हो जाएगा 45 डिग्री के बराबर, मतलब ए धन बी बराबर 45 डिग्री। अब इस छोटे वाले त्रिभुज में देखिए बी डी सी में त्रिभुज के तीनों कोण का मान 180 डिग्री होता है, इसमें भी अप्लाई कर देते हैं इस वाले को, तो ये हो जाएगा x धन ए धन बी बराबर 180 डिग्री।
एक्स धन ए धन बी बराबर 180 डिग्री। और यहाँ पर देखिए ए धन बी बराबर निकालना है 45 डिग्री, तो यहाँ पर रख देंगे ए धन बी बराबर 45 डिग्री, तो यह हो जाएगा एक्स धन 45 डिग्री बराबर 180 डिग्री। ये 45 इस साइड चल जाएगा तो यह हो जाएगा ऋण 45, इसलिए एक्स बराबर 180 डिग्री ऋण 45 डिग्री। अब 180 में 45 घटाएंगे तो ये बचेगा एक्स बराबर 135 डिग्री। यही एक्स का मान है जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, किसी लकड़ी के बंद डिब्बे के बाहरी माप 45 सेंटीमीटर, 32 सेंटीमीटर और 28 सेंटीमीटर है। यदि डिब्बा 1 सेंटीमीटर चौड़ी लकड़ी से बना है तो उस लकड़ी के डिब्बे की क्षमता होगी। तो मान लेते हैं एक लकड़ी का डिब्बा है और इसका बाहरी माप दिया है 45 सेंटीमीटर, तो अंदर का माप हो जाएगा, देखिए यहाँ से यहाँ तक है 45 डिग्री, तो यहाँ से 1 सेंटीमीटर चौड़ी लकड़ी का बना है तो यहाँ से 1 सेंटीमीटर इधर और 1 सेंटीमीटर इधर घटा देंगे तो हो जाएगा अंदर का माप 43 सेंटीमीटर। इसी तरह से इधर चौड़ाई दिया है 32 सेंटीमीटर, मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी 32 सेंटीमीटर है। देखिए 1 सेंटीमीटर चौड़ा लकड़ी है, यहाँ पास भी 1 सेंटीमीटर चौड़ी लकड़ी है, तो 1 सेंटीमीटर इधर और 1 सेंटीमीटर इधर घटा देंगे, मतलब 2 सेंटीमीटर कम कर देंगे तो अंदर का माप हो जाएगा ये 30 सेंटीमीटर। इसी तरह से इस 28 सेंटीमीटर में भी 2 सेंटीमीटर कर देंगे गहराई निकालने के लिए, तो हो जाएगा 26 सेंटीमीटर के बराबर। प्रश्न में पूछा है तो उस लकड़ी के डिब्बे की क्षमता होगी, डिब्बे की क्षमता मतलब आयतन निकालना है, और लकड़ी के डिब्बे की क्षमता मतलब आयतन बराबर है लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई। इन सब में दो दो सेंटीमीटर कम किए हैं तो हो जाएगा तिरालीस गुणित तीस गुणित छब्बीस, और तिरालीस गुणित तीस गुणित छब्बीस करेंगे तो ये हो जाएगा तैंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस घन सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक आयताकार कागज के टुकड़े को जिसकी माप 22 सेंटीमीटर गुणित 15 सेंटीमीटर है, लंबी भुजा की तरफ से मोड़ा जाता है तो इस तरह बनने वाले बेलन का अधिकतम आयतन होगा। एक आयताकार कागज का टुकड़ा है जिसकी लंबाई है 22 सेंटीमीटर, चौड़ाई है 15 सेंटीमीटर, इसे मोड़कर एक बेलन बनाया गया है। तो लंबी भुजा की तरफ से मोड़ने से इस तरह से बनने वाले बेलन की परिधि है 22 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो बेलन की परिधि बराबर 22 सेंटीमीटर, क्योंकि लंबी भुजा की तरफ से मोड़ा गया है, और बेलन की परिधि बराबर होता है टू पाई आर बराबर 22 सेंटीमीटर, इसलिए आर बराबर हो जाएगा ये पाई के हमारा रख देंगे बाईस बटे सात, तो इस साइड चले जाएगा तो हो जाएगा सात बटे बाईस, इसलिए आर बराबर बाईस गुणित सात बटे दो गुणित बाईस, ये बाईस ये बाईस कट गया, इसलिए आर बराबर हो जाएगा सात बटे दो। और बेलन का आयतन बराबर होता है पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि प्रश्न में पूछा है इस तरह बढ़ने वाले बेलन का अधिकतम आयतन क्या होगा, तो हमें आयतन निकालना है और आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच।
आर का मान रख देंगे सात बटे दो और ऊंचाई जो है ये वाला ऊंचाई जो है पंद्रह सेंटीमीटर के बराबर होगा, इसलिए आर की जगह रखेंगे सात बटे दो और एच की जगह रखेंगे पंद्रह, मान रख देते हैं और पाई की जगह रखेंगे बाईस बटे सात गुणित आर की जगह रख देंगे सात बटे दो, आर का वर्ग है इसलिए दो बार लिख देंगे सात बटे दो गुणित एच जो कि ऊंचाई है पंद्रह सेंटीमीटर। ये सात ये सात कट गया, ये बाईस को दो से भाग देंगे ग्यारह बार में चला जाएगा। उसके बाद ये ग्यारह गुणित सात गुणित पंद्रह करेंगे तो ये हो जाएगा ग्यारह सौ पचपन बटे दो। अब ग्यारह सौ पचपन बटे दो को हम इस तरह से लिख सकते हैं पाँच सौ सत्तर सही एक बटे दो घन सेंटीमीटर के बराबर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। यही इस तरह बनने वाले बेलन का अधिकतम आयतन होगा पाँच सौ सतहत्तर सही एक बटे दो घन सेंटीमीटर। अगला प्रश्न, ए तथा बी की आय का अनुपात तीन अनुपात दो है तथा खर्च का अनुपात पाँच अनुपात तीन है। यदि दोनों दो सौ रुपये की बचत करते हैं तो ए का आय है। प्रश्न में दिया है ए तथा बी की आय का अनुपात तीन अनुपात दो है, इसलिए ए की आय बराबर हो जाएगा तीन एक्स और बी की आय बराबर हो जाएगा दो एक्स। यदि दोनों दो सौ रुपये की बचत करते हैं तो ए की खर्च बराबर हो जाएगा, आय है तीन एक्स और इसमें बचत को घटा देंगे तो ये खर्च निकल के आ जाएगा। इसी तरह से बी का खर्च हो जाएगा, बी की आय है दो एक्स, इसमें माइनस बचत कर देंगे तो यहाँ पास बी का खर्च निकल के आ जाएगा। अब प्रश्न में दिया है तथा खर्च का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, तो ए बटे बी का खर्च का अनुपात है पाँच बटे तीन के, तो ए का खर्चा है तीन एक्स ऋण दो सौ और बी का खर्चा है दो एक्स ऋण दो सौ, तो ए और बी का मान यहाँ पास रख देंगे तो ये हो जाएगा तीन एक्स ऋण दो सौ बटे दो एक्स ऋण दो सौ बराबर पाँच बटे तीन। इस तीन को इससे गुना कर देंगे और इस पाँच को इससे गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा तीन त्रिक नौ एक्स ऋण दो तिया छः सौ बराबर पाँच दूनी दस एक्स ऋण पाँच दूनी दस, मतलब ये हो जाएगा एक हज़ार। अब ये नौ एक्स इस साइड चले जाएगा और ऋण एक हज़ार इस साइड चले जाएगा, तो ये हो जाएगा दस एक्स में नौ एक्स घटाएंगे तो हो जाएगा एक्स और एक हज़ार में छः सौ घटाएंगे तो हो जाएगा चार सौ, इसलिए एक्स बराबर चार सौ। प्रश्न में पूछा है तो ए की आय है, तो ए की आय है तीन एक्स के बराबर, एक्स का मान निकाल है चार सौ, तो यहाँ रख देते हैं तो हो जाएगा तीन गुनी चार सौ और तीन गुनी चार सौ करेंगे तो हो जाएगा बारह सौ रुपये। इस तरह से ए की आय है बारह सौ रुपये, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक आयत जिसकी लंबाई 35 सेंटीमीटर तथा चौड़ाई 28 सेंटीमीटर है तथा दिए गए चित्र के अनुसार आयत की दोनों भुजाओं से अर्धवृत्त काट के निकाले गए हैं तो रेखांकित भाग का क्षेत्रफल होगा। ये एक आयत है जिसकी लंबाई है 35 सेंटीमीटर और चौड़ाई है 28 सेंटीमीटर, इसके दोनों भुजाओं से अर्धवृत्त काट कर निकाला गया है और प्रश्न में पूछा है इस रेखांकित भाग का क्षेत्रफल क्या होगा।
यदि हम इस पूरे आयत के क्षेत्रफल में अर्धवृत्त और ये अर्धवृत्त के क्षेत्रफल को घटा देंगे तो इस रेखांकित भाग का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। तो ये अर्धवृत्त और ये अर्धवृत्त दोनों को जोड़ देंगे तो एक वृत्त के बराबर हो जाएगा, इसलिए रेखांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा आयत का क्षेत्रफल ऋण वृत्त का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणित चौड़ाई और वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई, लंबाई दिया है पैंतीस सेंटीमीटर, चौड़ाई दिया है अट्ठाईस सेंटीमीटर, मान रख देते हैं तो यह हो जाएगा पैंतीस गुणित अट्ठाईस ऋण वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ देखिए ये अर्धवृत्त है और जो अट्ठाईस सेंटीमीटर है वो अर्धवृत्त का व्यास है। अब व्यास का आधा होता है त्रिज्या, यदि व्यास अट्ठाईस सेंटीमीटर है तो त्रिज्या हो जाएगा चौदह सेंटीमीटर, तो आर की जगह रख देंगे यहाँ चौदह सेंटीमीटर और पैंतीस गुणित अट्ठाईस करेंगे तो ये हो जाएगा नौ सौ अस्सी ऋण पाई की जगह रख देंगे बाईस बटे सात, आर की जगह रख देंगे चौदह, आर का वर्ग है इसलिए दो बार लिख देंगे चौदह गुणित चौदह। अब इस चौदह को सात से भाग देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दो, तो ये हो जाएगा बाईस दूनी चौवालीस और चौवालीस को चौदह से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा छः सौ सोलह। नौ सौ अस्सी में छः सौ सोलह घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगा तीन सौ चौंसठ। इस तरह से इस रेखांकित भाग का क्षेत्रफल होगा तीन सौ चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, दिए गए चित्र में वृत्त सी का क्षेत्रफल नौ पाई है तो वर्ग पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल क्या होगा। इस वृत्त सी का क्षेत्रफल दिया है नौ पाई और प्रश्न पूछा है वर्ग पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल क्या होगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर और प्रश्न में दिया है इस वृत्त का क्षेत्रफल नौ पाई के बराबर है, तो यहाँ पास पाई आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा नौ पाई, ये पाई ये पाई कट गया, आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा नौ, आर स्क्वायर बराबर नौ है तो आर बराबर हो जाएगा ये तीन। अब यहाँ देखिए इस वृत्त की त्रिज्या है तीन सेंटीमीटर, तो व्यास हो जाएगा छः सेंटीमीटर के बराबर, क्योंकि त्रिज्या की दुगुना व्यास होता है। तो यहाँ पास जो व्यास है छः सेंटीमीटर और जो व्यास है वो इस वर्ग के भुजा के बराबर है, इसलिए पी क्यू आर एस जो वर्ग है उसकी भुजा है छः। और प्रश्न में पूछा है पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल क्या होगा, तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का वर्ग, तो भुजा जो है वो छः के बराबर हो जाएगा, तो यहाँ मारक देते हैं तो जाएगा भुजा की जगह छः रखेंगे तो जाएगा छः का वर्ग और छः का वर्ग बराबर होता है छत्तीस। इस तरह से पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल होगा छत्तीस, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, यदि सात पुरुष या आठ महिलाएं या दस बच्चे एक काम को चौबीस दिनों में पूर्ण करते हैं, प्रत्येक दिन नौ घंटे काम करके, तो चार महिलाओं एवं पाँच बच्चों के साथ कितने पुरुष प्रत्येक दिन छः घंटे काम करते हुए अट्ठारह दिनों में पूर्ण करेंगे। तो यहाँ कुल काम बराबर हो जाएगा सात पुरुष गुणित चौबीस दिन गुणित नौ घंटे बराबर आठ महिलाएं गुणित चौबीस दिन गुणित नौ घंटे बराबर हो जाएगा दस बच्चे गुणित चौबीस दिन गुणित नौ घंटे। यहाँ एम है पुरुष, डब्ल्यू है महिलाएं और सी जो है वो बच्चे हैं।
चौबीस गुणित नौ, चौबीस गुणित नौ और ये चौबीस गुणित नौ कट जाएगा तो बचेगा सात एम बराबर आठ डब्लू बराबर दस सी। जैसे इस तरह से और लिख सकते हैं, एम अनुपात डब्लू अनुपात सी बराबर हो जाएगा एक बटे सात अनुपात एक बटे आठ अनुपात एक बटे दस। इसे और आगे हल करेंगे तो हो जाएगा दस अट्ठे अस्सी अनुपात दस सत्ते सत्तर अनुपात हो जाएगा आठ सत्ते छप्पन। अब अस्सी सत्तर छप्पन को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा एम अनुपात डब्लू अनुपात सी बराबर अस्सी को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा चालीस, सत्तर को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा पैंतीस और छप्पन को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा अट्ठाईस। प्रश्न में, में पूछा है चार महिलाओं एवं पांच बच्चों के साथ कितने पुरुष प्रत्येक दिन छः घंटे काम करते हुए अट्ठारह दिनों में पूर्ण करेंगे। तो इस तरह से लिख सकते हैं इसे, चार महिलाएं धन पांच बच्चे धन एक पुरुष गुणित छः घंटे गुणित अट्ठारह दिन बराबर कुल काम यहाँ पास है सात एम गुणित चौबीस गुणित नौ। अब देखिए ये हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह कट गया और ये यहाँ पास दो बचा जो होगा छः दूनी बारह और बारह को चौबीस से भाग देंगे यहाँ पर छः दूनी बारह, मतलब यहाँ पास दो बचा है। अब डब्लू की जगह रखेंगे पैंतीस, सी की जगह रखेंगे अट्ठाईस और एम की जगह रखेंगे चालीस। तो मारा देते हैं तो यह हो जाएगा चार गुणित पैंतीस धन पाँच गुणित अट्ठाईस धन एक से गुणित चालीस बराबर सात एम की जगह रखेंगे चालीस और यहाँ पास दो बचा था तो हो जाएगा दो। यह होगा चार गुणित पैंतीस करेंगे तो हो जाएगा एक सौ चालीस धन पाँच गुणित अट्ठाईस करेंगे तो हो जाएगा एक सौ चालीस धन चालीस एक्स बराबर ये हो जाएगा सात गुणित चालीस गुणित दो करेंगे तो हो जाएगा पाँच सौ साठ। एक सौ चालीस एक सौ चालीस को जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो सौ अस्सी धन चालीस एक्स बराबर पाँच सौ साठ। अब ये दो सौ अस्सी इस साइड चल जाएगा तो हो जाएगा ऋण दो सौ अस्सी और पाँच सौ साठ में दो सौ अस्सी घटाएंगे तो बचेगा दो सौ अस्सी, इसलिए चालीस एक्स बराबर दो सौ अस्सी, ये एक शून्य एक शून्य कट गया और अट्ठाईस को चार से भाग देंगे तो बचेगा सात, इसलिए एक से बराबर सात। और प्रश्न में पूछा है कितने पुरुष, तो एक सौ को मान है कितने पुरुष, तो एक से बराबर सात है, मतलब इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सात पुरुष। अगला प्रश्न है ए तथा बी की औसत आयु बीस वर्ष है, यदि सी ए का स्थान लेता है तो औसत आयु उन्नीस वर्ष हो जाती है तथा यदि सी बी का स्थान लेता है तो औसत आयु इक्कीस वर्ष हो जाती है, तो ए बी सी की आयु होगी। तो प्रश्नानुसार ये दिया है ए धन बी का औसत आयु बीस वर्ष, तो दो इससे गुना हो जाएगा तो ये हो जाएगा ए धन बी बराबर चालीस। यदि सी ए का स्थान लेता है तो औसत आयु उन्नीस वर्ष हो जाती है, तो ए की जगह सी लिख देंगे तो ये हो जाएगा सी धन बी बटे दो बराबर उन्नीस, उन्नीस गुनी दो करेंगे तो ये हो जाएगा सी धन बी बराबर उन्नीस दूनी अड़तीस। अब प्रश्न में ये बोला है यदि सी बी का स्थान लेता है तो औसत आयु इक्कीस वर्ष हो जाती है। अब बी की जगह यहाँ सी रख देंगे तो ये हो जाएगा ए धन सी बटे दो बराबर इक्कीस, इक्कीस को दो से गुना करेंगे तो हो जाएगा ए धन सी बराबर बयालीस। अब ए धन बी बराबर चालीस, सी धन बी बराबर अड़तीस और ए धन सी बराबर बयालीस, इन सबको जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ए धन बी धन सी धन बी धन ए धन सी बराबर हो जाएगा चालीस धन अड़तीस धन बयालीस। यहाँ पास दो ए दो बी और दो सी है तो दो को कॉमन निकालेंगे तो हो जाएगा दो गुणित ए धन बी धन सी और चालीस अड़तीस और बयालीस को जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस। एक सौ बीस को दो से भाग देंगे तो बचेगा साठ, इसलिए ए धन बी धन सी बराबर साठ। अब यहाँ देखिए बी धन सी बराबर अड़तीस है तो बी धन सी बराबर अड़तीस रख देंगे तो हो जाएगा ए धन बी धन सी की जगह रखेंगे अड़तीस बराबर साठ। अब साठ में अड़तीस घटाएंगे तो बचेगा बाईस। इसी तरह से ए धन बी धन सी बराबर यहाँ पर साठ निकाले हैं। अब इसमें ए धन सी बराबर बयालीस का मान रख देंगे तो ए धन सी का मान बयालीस रखेंगे तो हो जाएगा बी धन बयालीस बराबर साठ। अब साठ में बयालीस घटाएंगे तो बचेगा बी बराबर अट्ठारह। इसी तरह से ए धन बी धन सी बराबर साठ है। अब इसमें ए धन बी यहाँ बस लिखा है ए धन बी बराबर चालीस, तो ए धन बी बराबर चालीस यहाँ मान रख देंगे तो यह हो जाएगा चालीस धन सी बराबर साठ। ये चालीस इस साइड चल जाएगा तो माइनस हो जाएगा। अब साठ में चालीस घटाएंगे तो बचेगा बीस। इस तरह से सी बराबर बीस। अब देखिए यहाँ पास ए का मान निकाले हैं बाईस, बी का मान निकाले हैं अट्ठारह और सी का मान निकाले हैं बीस। इस तरह से ए बी सी की आयु होगी, ए की आयु बाईस वर्ष, बी की आयु अट्ठारह वर्ष और सी की आयु बीस वर्ष, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। Thanks for watching. जय हिंद।